Good morning class. Welcome to Kholeshwar Genius CBSE School Ambajogai. Kholeshwar Genius CBSE School में आप सभी का स्वागत है। This is our social and political life for class 8. Today we are going to learn the first chapter of this social and political life for class 8. The first chapter name is the Indian Constitution. भारतीय संविधान के बारे में आज हम जानकारी लेंगे। यह है हमारा सामाजिक एवं राजकीय जीवन कैसा है, मीन्स Social Science का थर्ड पार्ट जो है उसके बारे में हम जानकारी लेंगे। द इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन, भारतीय संविधान के बारे में हम सब जानते हैं, इसके बारे में और जानकारी हम लेंगे इस पार्ट में। तो देखते हैं इस पार्ट में हमें कौन सी जानकारी दी है। In this chapter we are going to begin with football, a game many of you have probably heard or even played. इस पार्ट का हम शुरुआत करेंगे फुटबॉल गेम से, जो खेल हमने देखा है या खेला है या जिसके बारे में हमने जानकारी ली है। As the name suggested, this is a game that involve the players feet. जैसे इसका नाम है फुटबॉल, फुट मतलब पाँव, पाँव से खेलने वाला गेम या खेल मतलब फुटबॉल ऐसा इसे कहा जाता है। According to the rules of football, if the ball touches the arm of any player except the goalkeeper, then this is the considered a foul. इसमें जिस तरह इसका नाम है उस, उस प्रकार इसके नियम भी है। इस गेंद को या इस बॉल को कोई भी हाथ नहीं लगा सकता, जो भी इसको हाथ लगाएगा वो फाउल या पेनल्टी माना जाएगा। सिर्फ किसका हाथ लगना चाहिए? गोलकीपर का। Around then they are not playing football any more, या फिर वो फुटबॉल नहीं करेंगे या नहीं खेल पाएंगे। If they start holding the ball in his arm या in his hands, they are not passing with his their legs, they are out of the game. Similarly, other games such as hockey or cricket also have rules according to which they are played. Each of these rules helps define the game and help us to distinguish one game from another. तो जिस प्रकार के हम खेल खेलते हैं, क्रिकेट हो, फुटबॉल हो, वॉलीबॉल हो या फिर हॉकी हो, टेबल टेनिस हो, बास्केटबॉल हो, हर जो गेम है, हर जो खेल है उसका एक दूसरे से अलग है और उसके नियम भी हर किसी गेम के नियम एक दूसरे से अलग होते हैं, इसलिए वो, वो गेम को महत्वपूर्ण या दूसरे से अनोखा बनाता है।
Like these games, a society also have constitutive rules that make it what it is and dif- differentiate it from other kinds of societies. In large societies in which different communities of people live together, these rules are formulated through consensus, and in modern countries this consensus is usually available in written form. A written documents in which we find such rules is called a constitution. तो इस तरह के भी ज़िंदगी सोसाइटी में जी जाती है रूल्स के हिसाब से, और इसी रूल्स को लिखित या मुद्रित किया जाता है। इसी लिखित फॉर्म को या लिखित जो दस्तावेज़ है या लिखित नियम को क्या कहते हैं, संविधान कहा जाता है, जो मॉडर्न कंट्रीज़ में यानी आज के युग में सभी देशों में दिखाई दी जाती है। तो उसे क्या कहते हैं हम, कॉन्स्टिट्यूशन या संविधान कहा जाता है। We have looked at the Indian Constitution in class 6th and 7 in our social and political life textbook. Have you ever wondered why we need a constitution or been serious about how the constitution got written or who wrote it? In this chapter, we will discuss both these issues and also look at the key features of the Indian Constitution. Each of these features is crucial to the working of democracy in India, and some of these will be focus of different chapters in this book. तो हमने क्लास कक्षा छठी और सातवीं में सातवीं में ये देखा है कि इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन क्या होता है, भारतीय संविधान क्या है। लेकिन इस पाठ में या इस कक्षा में हम ये जानेंगे कि ये किसने लिखा है, क्यों लिखा है, किसी इंसान को या किसी कंट्री को संविधान की क्यों ज़रूरत होती है, और हमारे जो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन है उसकी क्या विशेषताएं हैं, इस पाठ में हमने देखने वाले हैं। इसलिए संविधान के हर पहलू पर हमें ध्यान देना ज़रूरी है और जो भी फीचर्स है, जो भी विशेषताएं हैं, उसका महत्व अनन्य साधारण है। इसलिए ये भारतीय संविधान है, हमारा संविधान है, इसलिए हमें पढ़ने में इसे बहुत इसकी गहराई हमें जाननी चाहिए कि ये संविधान हमें क्यों मिला है, संविधान की ज़रूरत क्या थी, संविधान किसने लिखा है, संविधान की विशेषता क्या है, संविधान क्यों निर्माण किया गया था और संविधान हमें कहाँ तक ले जाएगा, इसके बारे में हम जानकारी लेंगे लेकिन अगले तासिका में। तब तक के लिए धन्यवाद। Have a good day, bye.